नमस्कार भारत एंड वर्ल्ड अपने इस नए वीडियो में मैं आपका तहें दिल से स्वागत करता हूँ दोस्तो आज के एलडि टिप्स में आपका ये जो वीडियो होने वाला है वो आखो के नाम होने वाला है और इसमें हम लोग बात करेंगे कि आखों में मोतिया बिंद कि अगर लक्षन आते हैं तो आप कैसे इसे पहचान सकते हैं और पहचाने के बाद तुरन तापिसे जाकर ठीक करा लिजेगा इलाज करा लिजेगा आखों में मोतिया बिंद की समस्या बहुत आम होती है एक उम्र के बाद करी लोग मोतिया बिंद की समस्या का सामना कर रहे होते हैं हलाकि इस बिमारी के लक्षनों को पहले से समझ लिया जाए तो आपकी आखों को बचाया जा सकता है ऐसे में आपको क्या क्या करने है और मोति बिंद कहा जा सकता है इस बिमारी में आखों के अंदर की लाइट धुंदले पन की वजह से परदे तक नहीं पहुच पाती है आईये इस बिमारी के लक्षे वारे में जानते हैं सबसे पर आयेगा धुंदलापन मौतिया बिंद का सबसे आम लक्षन आखों में धीरे-धीरे बढ़ रहा धुंदलापल हो सकता है। ऐसे में वक्त के साथ मोतियाबिंद की स्थिती बिगड़ने पर आखों की रोशनी भी कम होने लगती है। मोतियाबिंद से ग्रस्त लोगों को राट में देखने में समस्या हो सकती है। तेज रोशनी में भी परिशानी होती है। मोतियाबिंद के कारण आपको तेज धूप में देखने में परिशानी हो सकती है। अगर आसान सब्दों में समझने की कोशिस करें तो इस बिमारी में जादा तेज रोशनी को देखना मुश्किल हो सकती है। दोस्तो डबल वीजन, मोतिया बिंद के लक्षनों में से एक डबल वीजन भी है, इस इस्तिती में आपकी सिर्फ एक आख खुली होने पर भी आपको छविया दोरी नजर आ सकती है, तो इसे मोतिया बिंद का लक्षन समझेगा, नमबर में बदलाओ, कई बार मोतिया बिंद के कारण चस्मे या contact list के नमबर में बार-बर बदलाओ होने लगता है, इसके पीछे की वज़ह यह होती है कि मोतिया बिंद लगातार बढ़ने लगता है, दोस्तो रंगों से जुडी समस्या, मोतिया बिंद की वजह से कई लोग रंगों के बीच अंतर नहीं कर पाते हैं, इस बीमारी में आपकी नजरे धीरे-धीरे भूरी या पीली हो सकती है, हलाकि इस्तिती ज़्यादा बिगरने पर आप रंगों में अंतर नहीं कर पाएंगे, दोस्तो आई होब कि इस वीडियो से आपको पूरी जानकारी मिली होगी, कि अगर आपको मोधिया बिंद के लक्षन आ रहे हैं, तो आप इसे आसानी से पकर सकते हो, अगर ऐसा हो तो प्लेस वीडियो को लाइक किजिएगा, भाई कोईसी तरीके से आगे बढ़ाते रहे हैं, चाल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा, मिलते हैं नेक्स टिप्स के साथ, बाई बाई, टेक क्यार,